नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में जो मैं बातें बताऊंगा वो वही बात है जो आपको समझा दूंगा। देखिए यहाँ पे जो पूरे हमारे सनातन परंपरा की जो कैटेगरी है वो बहुत सारे लोग जो है उस सनातन परंपरा में बहुत जो है बयानबाजी करते हैं। तो आज हमारे पास ये बुक का पीडीएफ है जिसमें कहा गया है कोली डोगमा, एक प्रकार का जो है विदेशी राइटर का लिखा हुआ ये पुस्तक है। इस पुस्तक में एक वो खुद विदेशी राइटर ही उस इस पुस्तक का ये जो टेबल आप देख रहे हैं वो बनाया है। अब इस टेबल के निर्णय में आपको कुछ ज्ञान मिल जाएगा। तो जो लोग ये कहते हैं सनातन परंपरा को तोड़कर जो है अलग अलग प्रकार के धर्मांतरण की जो मुद्दा चलाते हैं और जो सनातन परंपरा को जातिवाद के नाम पर तोड़ते हैं, हम तो जातिवाद के नाम पर जोड़ते हैं, जो जातिवाद के नाम पर तोड़ने वाले व्यक्ति होते हैं, जो एक एक जाति के चैनल बना बनाकर जो है वो सभी में जो है वो गंदगी भरते हैं, सभी के मन में जो है एक दूसरे के प्रति द्वेषता की भाव लाते हैं, ऐसे लोगों के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आज वही वाली बात हो जाएगा कि जिसमें हम बात करते हैं कि क्या है। देखिए बेसिकली ये है अपना जो है भाई ब्राह्मण, इनको कहा जाता है ब्राह्मण, इनको कहा जाता है क्षत्रिय, इनको कहा जाता है वैश्य, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा है, most people as per as per as per the Koli dogma जो बुक्स है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ये पीडीएफ है मेरे पास अवेलेबल है कि most people would say all these caste are Shudra, most people are would say, कौन किसको अधिकार है भाई शूद्र कहने का, किसको? आदमी को अधिकार तो नहीं है, ओके। लेकिन ये बुक जो है खुद बता रहा है कि मैं गलत कह रहा हूँ, क्योंकि मैं इंसानों की आदमी की को मानकर कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग इनको शूद्र मानते हैं। कौन मानते हैं भाई? दूसरे धर्म के आदमी जो है हमारे भाइयों को शूद्र कैटेगरी में नाइन्टी परसेंट लोगों को शूद्र कैटेगरी के अंदर डाल दिया और पाँच दस परसेंट जो है ब्राह्मण को साइड कर दिया, क्षत्रिय को साइड कर दिया। अब देखिए कि यही सनातन परंपरा को तोड़ने का एक मुहिम है, समझिएगा अपने आप को जो है वो कोई यहाँ पे बड़ा छोटा का भाव नहीं है। समय एक फेज में सभी धर्मों में आज भी जाति पाति है, ये एशिया का समस्या है न कि सनातन का समस्या है। दूसरा पॉइंट होता है क्या कि यह धर्म की पुस्तकें में कहीं पर भी जिक्र नहीं मिलता है, हमने जितना पढ़ा है मैं बहुत ही स्पष्ट तरीके से। And the most important point यहाँ पे उससे भी अधिक है कि ये जो शूद्र शब्द है वो तो बहुत ही हम कहते हैं इसको गौरवशाली शब्द है, वो शब्द नहीं है जो दलित शब्द कम्युनिटी है या तो फिर जो हरिजन कम्युनिटी है, जैसे कि मैडमैन है जो इंसानों ने रचा है अपने बुद्धि विवेक के आधार पे, उन कम्युनिटी में और शूद्र समाज का जो ये शूद्र जो शब्द है इसमें ज़मीन और आसमान का भी फर्क है। एंड सेकेंड पॉइंट है कि इसमें क्या लिखा हुआ है, अब देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे है क्या कि Brahmin land, okay, land owners and and priest intern internal clan hierarchy based on the hypergamy. Hypergamy मतलब होता है अपने से बड़े के साथ विवाह संबंध जो होता है तो वो हाइपरगैमी कहलाता है। Rajput land owner and warrior interior clan hierarchy based on the hypergamy, ये भी हाइपरगैमी के पे बेस्ड है, ये ब्राह्मणिज्म भी हाइपरगैमी पे बेस्ड है। और यहाँ पे क्या है, वैश्य means Mahajan traders are also come inside what, यहाँ पे क्या लिखा है ये देखिए, इनसाइड the अंदर के, इनसाइड मीन्स अंदर के, ये अंदर के जाति इनको माना गया है। अब क्या होता है कि यहाँ पे देखिए टचेबल, टचेबल कहाँ तक है, टचेबल यहाँ तक है, अर्थात टचेबल कौन सा, कौन सा जाति टचेबल नहीं, अनटचेबल माना गया। यहाँ पे एज पर दिस बुक हमने देखा कि यहाँ पे दो तीन जो है वो देखिए यहाँ से ले लीजिए, इनको अनटचेबल माना गया है, इनको अनटचेबल, यहाँ ये लाइन मिल जाता है। देखिए इसमें अनटचेबल है, एक है डोम, डोम समाज जो है हमारे, चमार और भंगी, ये तीन ही अनटचेबल है, अनटचेबल में ये तीन है। लेकिन यहाँ पे देखिए Duma means basket maker and the sun Sanhai means musicians and Julaha means weaver, Jogi means what beggar and Koli means the cultivators, Koli means cultivators, all are outside inside. ये सब किन में आते हैं, कभी तो क्षत्रिय भी है और कभी क्षत्रिय से बाहर भी है, अर्थात इनमें कुछ तो क्षत्रिय है, कुछ क्षत्रिय समाज से बाहर बाहर है, but all are consider to be touchable and as per this book हमने ये दावा करके कह दिया। इसके बाद देखिए आप यहाँ पे क्या है कि बैकवर्ड क्लास जो है स्टेटस क्या है, इनमें नील है, ब्राह्मण में कोई बैकवर्ड नहीं माना गया। दूसरा क्या है अदर बैकवर्ड क्लास, ये सब जो है जिनमें आप कारपेंटर, लोहार, सुनार, बढ़ई, विश्वकर्मा समाज के लोग आज हैं, वो उनमें जो है वो बैकवर्ड क्लास के अंदर। और तीसरा जो है वो शेड्यूल कास्ट के अंदर रखा गया है, जैसे कि कोली समाज को, ठीक है। अदर बैकवर्ड क्लास भी है कुछ इनमें, और ये तो शेड्यूल कास्ट है, ठीक है, शेड्यूल कास्ट ये मॉडर्न है, लेकिन ये अभी रॉन्ग हो गया इस बुक में, क्योंकि बहुत सारे लोगों को शेड्यूल कास्ट के अंदर जो है यह एक महानता है कि इंडियन जो गवर्नमेंट है वो बहुत सारे लोगों को शेड्यूल कास्ट के अंदर और भी लोग जा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है, सबको मिलना चाहिए डेवलपमेंट, सबको मिलना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए ये पुस्तक जो एक विदेशी राइटर के द्वारा लिखा गया, इसमें भी यह बात का समझा गया, वो भी समझ गए, लेकिन कुछ भारतीय लोग नहीं समझ पाते हैं। इसका मतलब क्या है, वो समझते नहीं है, ऐसा नहीं है, वो समझना ही नहीं चाहते हैं, वो समझना ही नहीं चाहते हैं। आपको शूद्र बना देंगे, आपको के ऊपर जो है शूद्र टाइटल लगा देंगे, because they wish to convert yourself, okay, आपको जो है बदलना चाहते हैं, वो दूसरे धर्म में परिवर्तन करवाना चाहते हैं, ऐसा ही कुछ होता है, okay, as per the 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 evidence whatever we have, okay, and we always see around us. So यहाँ पे यही चीज़ होता है। आई होप सो कि आप लोगों को ये तीन समाज और कोली समाज को इनसाइड आउट में रखा गया है, इनसाइड आउट में, ये एज पर दिस बुक हम तो इनसाइड ही सबको मानते हैं, हमारा मत तो सबको इनसाइड मानने का ही है, और इनसाइड क्योंकि है, हम धर्म पुस्तक आधारों पर ही बताते हैं, यहाँ पे कोई छुआछूत अनटचेबिलिटी नाम की चीज़ नहीं है। अनटचेबल मीन्स what, untouchable मतलब हो जाता है वही चीज़ कि जो ऐसे काम हैं जो प्राचीन काल में और मध्यकालीन भारत में जब बनाए गए, जैसे कि बास्केट मेकर, जैसे कि आपको ये तमार या भंगी समाज जो है, तो इन सब का तनार और तनीर और भंगी समाज जो है, इन सब का काम जो है वो कुछ ऐसा काम था जिस वजह से जो है इनको अनटचेबल माना गया था। बाद बाकी सभी जो भी हैं, सभी जो भी हैं, ठीक है। अब देखिए, अब इनमें भी देखिए जो ये डोम समाज है, बास्केट मेकर है, बास्केट मेकर सिर्फ बास्केट मेकर नहीं है, बास्केट मेकर के साथ साथ उनका अलग काम भी है, और इनका उत्पत्ति जो माना जाता है उद्भव, वो डायरेक्ट जो है हायर वर्ण अथॉरिटी से, ब्राह्मण ब्राह्मण हायरार्की से माना गया है डोम समाज का। यहीं पे आप चमर वंश का जो है जब आप देखते हो, इतिहास पढ़ते हो, तो वो भी क्षत्रिय से इनका उद्भव उद्भव मनाया बताया गया। यहीं पे ये जो भंगी समाज है वो भी आपको राजपूत समाज से जो है हिस्ट्री में जिक्र इसका भी मिलता है। I hope so कि क्या चीज़ है, ठीक है। डिवाइड एंड रूल वाला जो पॉलिसी चला है उसको बंद कीजिए, अपने बुद्धि विवेक पे काम कीजिए। मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।